Hey everyone, welcome back to my new video. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ शॉपिंग बैग का बहुत ही प्यारा सा चीज़ जो कि धमाल मचाने वाला है। तो बस बहुत ही प्यारे प्यारे ऑर्गेनाइजर बनाने वाली हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास बहुत सारे हैं, तो और ये कि हमारे पास एक बड़ा वाला है। तो मैं जो छोटे छोटे हैं उसको तो मैं कट करने वाली हूँ और बड़े वाले में बनाने वाली हूँ। तो क्या करते हैं, सबसे पहले हम कटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ये बड़ा वाला ली हूँ मैं, इसको काटूंगी नहीं। ये जो एक्स्ट्रा हमारा निकला हुआ है इसको मैं अंदर डाल दूँगी और अंदर डालने के बाद कर लूँगी सिलाई। तो इस तरीके से हम इसको अंदर अच्छे से डाल दे रहे हैं ताकि ये बराबर रहे और डालने के बाद इसकी कर दे रहे हैं सिलाई। तो ये देखिए बहुत अच्छे से चला गया है। तो बस हमें इसी साइड सिलाई करना है ताकि हमारा बार बार निकले ना। अब इसके बाद इस पर मैं किस तरह से डिज़ाइन बनाने वाली हूँ, वो पहले मैं चाक से इसको बना दे रही हूँ। तो यहाँ मैं चाक की हेल्प से कर दे रही हूँ ताकि आप लोग समझ जाए कि आसानी से किसी तरह से हमें इस पर डिज़ाइन बनाने हैं। आप चाहो तो अपने मनपसंद डिज़ाइन डाल सकते हो, बट मुझे ये डिज़ाइन जो है काफ़ी ज़्यादा पसंद लगता है। तो चलिए चाक की हेल्प से हम इसको रेडी कर दे रहे हैं ताकि हमें आसानी हो बनाने में। तो फाइनल में ये देखिए हमारा इस तरह से मैं यहाँ पे डिज़ाइन डालने वाली हूँ। तो इसको अभी मैं रख रही हूँ साइड में और कल ले रही हूँ शॉपिंग बैग की कटिंग। तो इसको साइड में रखते हैं और उसके बाद यहाँ पे मैं एक ली हूँ शॉपिंग बैग और इसका मैं कटिंग कर लेने वाली हूँ। तो यहाँ पे हमें ये देखिए आप अपने हिसाब से काट सकते हैं, आपको जितना चौड़ा चाहिए। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा पतला लेने वाली हूँ। तो सबसे पहले क्या करूँगी, इसकी किनारी मैं निकाल दूँगी। तो किनारे निकालने के बाद मैं यहाँ पे एक एक इंच के हिसाब से कटिंग कर लूँगी। तो जिस तरह से मैं इसको काट रही हूँ उसी तरह से मैं दूसरा वाला भी काट लूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे इस तरह से मैंने काट लिया हुआ है। अभी मैं दूसरा वाला भी दिखा रही हूँ। तो फाइनल में मेरा यहाँ पे दोनों रेडी हो गया है। और अब इसके लिए यहाँ पे बनाने वाले हैं डिज़ाइन। तो बस इसी कैरी बैग से हम डिज़ाइन डालने वाले हैं, जो कि मैंने निशान लगाया हुआ है, आप लोगों ने देखा ही है। तो सबसे पहले क्या करेंगे ना, ये जो पतली पतली मैंने पट्टियाँ काटा हुआ है इसकी हम कर लेंगे सिलाई। तो यहाँ पे पहले मैं एक ले करके आप लोगों को बता दे रही हूँ किस तरह से हमें इसकी मोड़ करके सिलना है। तो यहाँ पे इस तरीके से हमें लेना है पट्टी को और सारे पट्टी को जो है इसी तरीके से सिल लेना है। तो यहाँ पे इस तरीके से हम मोड़ते हुए सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए बस इस तरह से हम सिल लेंगे। तो चलिए सिल करके आपको दिखा रहे हैं। तो फाइनल में हमारी सारी पट्टियाँ ये देखिए मैंने सिल लिया हुआ है। तो इतना हमारा बन के तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम लेते हैं सिलाई मशीन की हेल्प। और अगर आपके पास सिलाई मशीन नहीं है तो आप सुई धागे का हेल्प ले सकते हैं, बट मैं यहाँ पे सिलाई से यूज करने वाली हूँ। तो सेम हमें उसी तरह से सिलाई करना है जिस तरीके से मैंने यहाँ पे निशान लगाया हुआ है। तो चलिए सिल लेते हैं हम। तो यहाँ पे हम दो दो लाइन में दो मतलब एक एक कलर लगाएंगे। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह से पहले मैंने रेड से स्टार्ट किया हुआ है। अब बारी आ गई है हमारी ग्रीन की। तो इस तरह से हम रेड और ग्रीन लगाते जाएंगे और सिलाई करते जाएंगे।
तो हमें सेम उसी तरह से पूरे में तैयार कर लेना है। तो मैंने इस तरह से निशान लगा दिया हुआ था, तो इसमें हमें कोई भी दिक्कत नहीं होगी, हम आसानी से इसको सिलते जाएंगे। तो चलिए फाइनल में मैं करके आप लोगों को दिखा रही हूँ। इसी तरह से हमें सब में लगा लेनी है पट्टियों को और लगाते हुए जितना एक्स्ट्रा निकलेगा उसको काट लेना है। तो ये देखिए एक्स्ट्रा निकला, जितना निकला हुआ है उतना हम काटते जाएंगे और दूसरा जो है ज्वाइंट करते जाएंगे। तो फाइनल में हमारा रेडी हो चुका था। तो यहाँ पे मैं नीचे एक कपड़ा ली हूँ, लगा ली हूँ। तो यहाँ पे मैंने दुपट्टा का कपड़ा लिया हुआ था। लगाने के बाद क्या करूँगी, साइड साइड सिलाई कर दूँगी ताकि ये हमारी एक गोटा पट्टी जैसे बन के तैयार हो जाए। और कपड़ा जो है हमारे जो बनाई हुई हूँ मैट, उससे बहुत ज़्यादा मैच करता है। तो शॉपिंग बैग से बहुत ज़्यादा मैच कर रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत दिख रहा था। तो चलिए फाइनल में सिल करके आपको दिखा रहे हैं कि कैसा लग रहा है ये। तो फाइनल में हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं पीछे से कुछ इस तरीके से है। एक्स्ट्रा धागा जितना है मैं निकाल दूंगी। तो बहुत ही प्यारा सा लग रहा है। तो आप चाहो तो इससे बड़ा भी बना सकते हो या छोटा भी बना सकते हो, जैसी आपकी इच्छा हो। तो बहुत ही आप लोग इसको पूजा घर में भी रख सकते हैं। तो चलते हैं आइडिया नंबर टू के पास। तो यहाँ पे इतनी हमारी सारी जो पट्टियाँ बच चुकी है, इसका भी हम बनाने वाले हैं बहुत ही प्यारा सा ऑर्गेनाइजर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने तीन पट्टी ली हूँ, जो कि दो कलर सेम है और एक कलर जो है ग्रीन वाला है। तो इन सबको मैं क्या करूँगी, पहले सिलाई कर लूँगी। यहाँ पे मैं सिलाई कर ले रही हूँ और यहाँ पे सिलाई हो चुकी है। अब इसकी मैं बना लूँगी चुटिया। तो चलिए इसकी हम चोटी बना लेते हैं। तो यहाँ पे आप कुछ भी रख दीजिए, आप चाहो तो पैरों में भी फंसा करके इस तरह से इसकी चोटी बना सकते हैं। तो ये देखिए हम मैंने यहाँ पे पहला वाला बना ले रही हूँ। उसके बाद यहाँ पे मुझे एक और बनाना है। तो इस तरीके से हम बना रहे हैं। देखिए काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है। तो सेम इसी तरह से हमें दोनों तैयार कर लेना है। तो ये देखिए हमारी इतनी जो है लंबी पट्टी तैयार हो गई है। तो यहाँ पे ये देखो हमारा जो है दोनों रेडी हो गया है। तो इसको फ़िलहाल हम रखते हैं साइड में। इसको हम किस में अटैच करने वाले हैं वो भी आपको दिखा रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पे है जो बोरी वाला शॉपिंग बैग, जो कि इस टाइम बहुत ज़्यादा है तो ट्रेंड में है। तो बस यही मैं इसमें लगाने वाली हूँ। तो बहुत ही प्यारा लगेगा, खिलेगा ये कलर। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम बोरी को कट कर लेंगे। तो यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, साइड में कट करके इसको निकाल दे रहे हैं। तो दोनों साइड हम निकाल दे रहे हैं कटिंग करके। तो यहाँ पे जितना बड़ा हमको चाहिए था मैं काट के इसको अलग कर दे रही हूँ। और यहाँ पे ये एक आइडिया आपके पास ये भी है, इस तरह से आपके पास अगर कट पीस बचा हुआ है तो उसको फेंकिए मत, ये आपके ब्यूटी के लिए बहुत ही काम आने वाला है। जिस तरह से आप अगर अपने चेहरे पे थ्रेडिंग वगैरह बनाते हैं या मेकअप वगैरह करते हैं, आपके पास उस टाइम हेयर बैंड वगैरह नहीं है तो आप कोई भी टेंशन ना लीजिए। इस तरह से पहले आप क्या करेंगे, इसको मोड़ करके सिल लेंगे, क्योंकि ये बोरी है तो खुल जाएगा। तो इसको सिलाई कर देंगे तो हमेशा के लिए अच्छे से पक्का हो जाएगा, इसका एक भी धागा निकलने वाला नहीं है। और आप इसको किस तरह से यूज कर सकते हैं, चलिए मैं अपने बेटे के ऊपर दिखा रही हूँ। तो इस तरह से आप अपने बालों में लगा करके हेयर बैंड की तरह यूज़ कर सकते हैं और आसानी से अपने थ्रेडिंग या मेकअप वगैरह कर सकते हैं। तो है ना कमाल की चीज़। तो चलिए आगे चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो पीस काट लिया हुआ है। तो इन दोनों पीसों में मैं क्या करने वाली हूँ, इसी को अटैच करने वाली हूँ। तो चलिए इसकी मैं कर ले रही हूँ सिलाई। तो ये देखिए इस तरीके से हमें सिलाई करनी है। तो यहाँ पे जितना एक्स्ट्रा रहेगा मैं काट करके अलग कर दूँगी, फिर दोबारा इस तरह से यहाँ पे मैं जोड़ लूँगी। तो चलिए इसको जोड़ करके आपको दिखा रही हूँ मैं। तो इस तरह से हम इसको जोड़ लेंगे। बहुत ही आसान होता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होता है। आप इसको सिलाई मशीन से आसानी से सिल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इस तरह से काट काट कर जोड़ती जा रही हूँ। तो यहाँ पे हमें जितनी भी पट्टियाँ चाहिए मैं यहाँ पे जोड़ ले रही हूँ। और उसके बाद यहाँ पे मैं कपड़ा लगा करके इसके आगे के भाग को सिल दे रही हूँ ताकि अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। तो यहाँ पे फाइनल में हो गया है। तो चलिए यहाँ पे मैंने तीन तैयार कर लिया हुआ है। तो इसको अभी हम रखते हैं साइड में और जोड़ने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, किसमें अटैच करेंगे वो आपको दिखा दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैं ली हूँ बोरी, और बोरी को काटने के बाद ऊपर नीचे इस तरह से कपड़ा लगा करके मैं सिलाई कर ली हूँ और इसी में मैं इसको जोड़ने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैं इसकी जोड़ जो करूँगी वो भी आप लोगों को दिखा रही हूँ। पहले मैं यहाँ लगा करके अच्छे से मेजर ले ले रही हूँ कहाँ पे हमें इसको ज्वाइन करना है। तो जहाँ जहाँ हमें उसे जोड़ना है वहीं वहीं हमें चाक से निशान लगा लेना है, बस उसी पे हमें सिलाई करनी है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे तीन तैयार किया हुआ है, तीन बॉक्स। तो तीनों बॉक्स को हमें जोड़ लेना है। तो ये देखिए इतने इतने दूरी पे हम बॉक्स को जोड़ने वाले हैं। तो इस पे हम क्या करेंगे, चाक का निशान लगा लेते हैं और लगाने के बाद इसकी हम सिलाई कर लेते हैं। तो फाइनल में मैंने यहाँ पे आरी आरी ये देखिए सिलाई कर लिया हुआ है। इस तरीके से मैंने अंदर करते हुए सिलाई किया हुआ है ताकि हमें दोबारा इसमें और कुछ ना करना पड़े। तो अब हमें क्या करना है, आरी आरी भी इसकी सिलाई कर लेनी है। तो इसके साथ ही हम पट्टी भी जोड़ लेंगे ताकि हमें बार बार ना करना पड़े सिलाई। तो यहाँ पे मैंने वही कपड़ा सेम काटा हुआ है ग्रीन कलर का। काटने के बाद ये देखिए इस तरीके से मैंने जोड़ लिया हुआ है और ये देखिए नीचे से कपड़ा को लेते हुए मैंने जोड़ा हुआ है। तो अब क्या करेंगे, सेम वही करना है हमें, कपड़े को मोड़ते हुए यहाँ पे अच्छे से साइड साइड अच्छे से फिनिशिंग दे देनी है। बहुत ही प्यारा सा खिल के कलर आ रहा है। तो चलिए इस तरह से हम चारों तरफ कर लेते हैं। करने के बाद आपको फाइनल में दिखा रहे हैं कि कितना क्यूट सा ऑर्गेनाइजर हमारा बन के तैयार हो गया है शॉपिंग बैग से। तो आप इस तरह से पुरान पुराने बेकार पड़े हुए शॉपिंग बैग का यूज कर सकते हैं, प्यारे प्यारे ऑर्गेनाइजर बना सकते हैं। तो फाइनल में इसकी सिलाई हम करके आपको दिखा रहे हैं कि ये कैसा लग रहा है।
तो मैंने यहाँ पे आरी आरी सिलाई कर लिया हुआ है। ये देखिए, आप इसमें बहुत सारी चीज़ें ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, सीजर्स वगैरह, कंघी वगैरह, अपने मेकअप के कोई भी सामान इसमें यूज कर सकते हैं। आप इसको किचन में भी हैंग कर सकते हैं। आप इसमें बहुत सारी चीज़ें रख सकते हैं, छोटी बड़ी आपकी चीज़ें गुम होने वाली बिल्कुल भी नहीं है। तो बस मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, बाकी आपका जहाँ मन करे जिस तरीके से मन करे यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने टांगने के लिए दो फंदे भी तैयार कर लिए हैं। आप चाहो तो बीच में भी कर सकते हैं, बट बीच में क्या रहेगा, जब भी आप सामान डालेंगे तो जो है ना उसमें लटकन सी आ जाएगी, तो काफ़ी ज़्यादा झोल दिखेगा। तो फाइनल में ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है ना। तो यहाँ पे मैंने इस तरह से मैट बनाया हुआ है और ये बनाया हुआ है लेटर बॉक्स, जो कि आप सारी चीज़ें रख सकते हैं। तो बहुत ही क्यूट है, बहुत ही अच्छा है। आप लोगों को कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, आप लोग कमेंट में बताएंगे तभी पता चलेगा। और अगर लग रहा है तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही प्यारा लग रहा है। तो इस तरह से आप बड़ी मैट बना सकते हैं, carpet वगैरह कुछ भी बना सकते हैं, अपने घर में यूज कर सकते हैं। बाज़ार में आप लेने जाएंगे काफ़ी ज़्यादा महंगा मिलेगा, जीरो खर्च में कोई भी खर्चा नहीं है। तो चलिए मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।